नमस्कार, मैं manish kumar आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल पे स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं एक्सेप्शन हैंडलिंग के बारे में। उससे पहले आज के इस वीडियो में कुछ और चीज़ें हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। अभी तक आप लोगों को लग रहा होगा कि ये जो नॉर्मल Python के प्रोग्राम या फिर Python की जो Playlist होती है वैसा ही तो सारी चीज़ें चल रही है, लेकिन अब जो है मामला जो है यू टर्न लेने वाला है और अब हम जो है फोकस करेंगे पूरा डेवलपमेंट की तरीके से सोचेंगे कि एक रियल टाइम में जो चीज़ें डेवलप की जाती है वो कैसे की जाती है। क्योंकि मेरा मेन पर्पस था कि आपको कम से कम फंक्शन तक सिखा देना, लूप चलाना, वेरिएबल बनाना, इफ एल्स कंडीशन लिखना, फंक्शन बनाना, ये सारी चीज़ें अब आप जान चुके हो। अब आप जो है रेडी हो एक डेवलपर की तरह सोचने के लिए कि एक डेवलपर कैसे सोचता है, कैसे अपनी चीज़ों को हैंडल करता है और कैसे एक रोबस्ट कोड लिखता है। वैसे अभी तक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming, जिसको आप उप के नाम से भी जानते होंगे, वो नहीं आई है। उसको थोड़े समय के लिए रोक के रखा हुआ है क्योंकि ये सारी चीज़ें पहले फंक्शन में करना सीख लेते हैं, उसके बाद इसी फंक्शन को उठा के जो है हम मॉड्यूलराइज कर लेंगे। अभी जो हमारा पूरा प्रोग्राम होगा वो फंक्शनल प्रोग्राम होगा, लेकिन आगे चल के इसको मॉड्यूलर प्रोग्राम भी बनाना सीखेंगे। तो अब जो है अब हम स्टार्ट करेंगे कि कॉन्फ़िग से फाइल कैसे रीड करते हैं रियल टाइम में, इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन कैसे काम करता है, आ, हमारा एक्सेप्शन हैंडलिंग कैसे होता है, हमारा और क्या बोल सकते हैं डेटाबेस से कैसे कनेक्ट होता है, और भी कुछ चीज़ें हैं, एपीआई कैसे कनेक्ट, मतलब एपीआई से डेटा कैसे फेच करते हैं या एपीआई बनाते कैसे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना पूरा डेवलपमेंट के साइड से अब हम स्टार्ट करने वाले हैं। तो अभी तक आप सीख रहे थे कि एक जो ये Python प्रोग्राम है वो क्या-क्या कैपेबिलिटी के साथ आता है, लेकिन अब जो है अब हम शुरू करने वाले हैं कि ये कैपेबिलिटी का यूज करके रियल टाइम की डेवलपमेंट कैसे की जाती है। तो आज के इस वीडियो में स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहले एरर हैंडलिंग से, क्योंकि हमें पता है कि हमारे प्रोग्राम में हज़ारों एरर आते रहते हैं। कुछ हमें पता होता है, कुछ हमें बिल्कुल भी पता नहीं होता है कि ऐसी एरर भी आ सकती है। तो चलिए लेट ना करते हुए हम अब चलेंगे सीधा Laptop के स्क्रीन पे और जो आपका डेवलपमेंट का जर्नी है आज के इस वीडियो से स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एक्सेप्शन हैंडलिंग। तो आज के एजेंडा में सबसे पहले कि एक्सेप्शन हैंडलिंग होता क्या है और इसकी ज़रूरत हमें क्यों पड़ी, ठीक है, कब हमें एक्सेप्शन रेज करना चाहिए और कब नहीं करना चाहिए, दोनों की अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है। तो एज अ डेवलपर जब सोचोगे तो दोनों की ज़रूरत पड़ती है। और कुछ हम रियल टाइम use cases के बारे में भी बताएंगे जब हम एग्जांपल ले रहे होंगे। उसके बाद एक लास्ट में आपको प्रोग्राम लिखना है। देखो कुछ कुछ ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो आपके लाइफ में कभी आए ही नहीं होंगे, तो ऐसे ही कुछ प्रोग्राम्स मैं भी आप, आपको देना शुरू कर दिया हूँ जहाँ पे कि मैंने पढ़ाई ही नहीं है, तो आपको गूगल करके सॉल्यूशंस लाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन यह है कि आपको एक फ़ाइल को ओपन करना है, ठीक है। आप ओपन हमने मेथड जो है वो नहीं पढ़ा रखा है, फाइल को कैसे ओपन करते हैं आप गूगल करके सीख सकते हो। तो ये सारी जो चीज़ है ना रियल टाइम में कोई आपको तो सारी चीज़ें स्पून फीडिंग करेगा नहीं, तो आपको गूगल करने भी आना चाहिए।
अब इसमें क्या है कि if file is empty, अगर फाइल आपने ओपन किया और उसमें कुछ भी कंटेंट नहीं है तो एक्सेप्शन रेज कर दीजिए, नहीं तो अगर वो एम्प्टी नहीं है then find out all the unique names in the file. अब जो फाइल है उसमें यूनिक नेम फाइंड आउट करने हैं आपको। ये है आपका एक असाइनमेंट जो कि आपको करना है। अब यूनिक नेम में जो है वो आप सेट भी यूज कर सकते हो, लिस्ट में पहले अपेंड करके बाद में कर सकते हो, तो बहुत सारी चीज़ें जो है अब आपको धीरे-धीरे करने आना चाहिए। और मल्टीपल लाइंस होगी तो हर लाइन को आप ओपन कीजिएगा, फिर उसको पढ़िएगा, फिर आ, मतलब हर लाइन को ओपन करने का मतलब कि आप फॉर लूप चलाइएगा। तो इस तरीके से ना आप फंक्शंस भी बनाइएगा, लूप भी चलाइएगा, वेरिएबल भी बनाइएगा, सब चीज़ जो है इस क्वेश्चन में यूज हो जाएगा और एक्सेप्शन हैंडलिंग तो होने ही वाला है। तो इस तरीके से आज का ये हमारा पूरा एजेंडा है। तो चलिए अब हम समझते हैं एक्सेप्शन हैंडलिंग के बारे में, ठीक है। एक्सेप्शन हैंडलिंग जो है, हम अगर कभी भी अपने प्रोग्राम को लिखते हैं तो हम जानते हैं कि हमारा प्रोग्राम कभी भी परफेक्ट नहीं होता है, कुछ ना कुछ जो है वो एरर आते रहता है। तो उसी एरर को हम कैसे हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। जो हमारा एरर आ रहा है, एरर तो आएगा, ठीक है, एरर को हम नहीं ये कर सकते, रोक सकते, लेकिन एरर आएगा, लेकिन उसको हम हैंडल करने के अलग-अलग तरीके यूज कर सकते हैं। तो वहीं पे आती है हमारी एक्सेप्शन हैंडलिंग, मतलब जो भी हमारा कोड में एरर आ रहा है उसको कैसे हम हैंडल करेंगे। अब इसकी ज़रूरत क्यों है? ज़रूरत तो यही है कि हमारा कोड जो है प्रोग्राम जब चलता है तो ब्रेक हो जाता है। अब हमारा जो आगे चल के डिस्कस करेंगे, हमारा प्रोग्राम ब्रेक, कई बार हम चाहते हैं कि प्रोग्राम ब्रेक करे, कई बार हम चाहते हैं प्रोग्राम ब्रेक ना करे। वहीं पे हम यूज करते हैं रेज कीवर्ड का, ठीक है। अगर प्रोग्राम को ब्रेक करना है तो रेज कीवर्ड यूज करना है, अगर नहीं करना है तो रेज कीवर्ड का हम यूज नहीं करते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर रियल टाइम use cases में जैसे हम अगर एपीआई डेवलप करते हैं तो वहाँ पे एक H T T P exception जो है वो हम बहुत ज़्यादा ही रेज करते हैं। आप देखे होंगे कि आपको 500, 400, सब सबसे ज़्यादा लोगों ने 404 देख रखा होगा, वेबसाइट नहीं चलता, 404 वहाँ पे आता है, तो H T T P exception raise करते हैं। उसके बाद डेटाबेस से जब हम कनेक्ट करते हैं तो डेटाबेस में जब अगर कनेक्ट नहीं होता है तो वहाँ पे एक्सेप्शन रेज करते हैं। डेटाबेस से हम जब कनेक्ट करते हैं डेटा नहीं आता है तो वहाँ पे एक्सेप्शन रेज करते हैं। तो ये सब जो है ना वो रियल टाइम में हम यूज करते हैं, ठीक है। अभी आज जो है हम चलेंगे वी एस कोड पे, क्योंकि सारी चीज़ें जो है ना आज ऐसा कुछ फ्लो समझाने का नहीं है, सारी चीज़ें करके देखने का है। तो चलिए वी एस कोड पे और वहीं पे देखेंगे कि कैसे ये जो चीज़ें हैं हम एक्सेप्शन को कैच कर सकते हैं और उसको प्रॉपरली हैंडल कर सकते हैं ताकि हमारा काम जो है वो आसान रहे, ठीक है। तो ये देखिए आज हमारा है लेक्चर 23 और हम है एक्सेप्शन हैंडलिंग पढ़ रहे हैं, तो exception handling dot P Y हमने बना दिया है। पहला लाइन तो आपको याद ही रखना है कि प्रोग्रामिंग आसान है, और दूसरा लाइन जो है वो हमारा लॉग you R E logger को दिखाने के लिए, ठीक है। ये वाली चीज़ हमें नहीं चाहिए अभी फ़िलहाल के लिए, ठीक है।
ये जो क्वेश्चन है ये हमने पिछले क्लास में सोल्व करा था, जहाँ पे कि आपको बताया था कि आर्गुमेंट जो है और कीवर्ड आर्गुमेंट कैसे काम करता है। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग को देख लेनी चाहिए, ठीक है। ये प्रोग्राम हम रन कर रहे थे पिछले क्लास में और बहुत सही से आसानी से रन हो, है रन तो हो रहा था। हाँ ये आया ना, एक मिनट रुको, पुराने वाले भी लॉग्स प्रिंट हो रहे हैं, वापस रन करता हूँ। ये देखिए हमारा सेवन हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ आता है। अगर आपने पिछले वाले क्लास नहीं देखी है तो मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि जैसे हम कार्ट में अपना प्रोडक्ट ऐड करते जाते हैं, राइट, तो वहाँ पे एक फाइनल अमाउंट आ जाता है। उसके बाद हम डिस्काउंट देते हैं, तो डिस्काउंट के हमने अलग-अलग, अ, मतलब, अ, क्या बोलते हैं इसको, फंक्शंस के पैरामीटर के थ्रू बताया था कि आप डिफ़ॉल्ट पैरामीटर का भी यूज कर सकते हो, आप अपने से खुद पैरामीटर भी डिसाइड कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, रन टाइम पे चेंज कर सकते हो। तो वो सारी चीज़ें डिस्कस करी थी। तो चलिए इसी क्वेश्चन को लेके हम चलते हैं और देखते हैं कि इसमें अगर कोई गलती करेगा तो क्या होगा, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं। और मैं छोटा एग्जांपल नहीं ले रहा हूँ कि दो नंबर है उसको सम कर लो फिर ये एरर आएगा वो एरर आएगा। रियल टाइम में डेवलपमेंट कर रहे हैं तो रियल टाइम की एरर भी दिखनी चाहिए, ठीक है। ये हमारा फंक्शन था, पूरा प्रॉपर चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं था। अभी क्या हुआ कि ये जो वैल्यूज़ आ रहे थे ना, ठीक है, फाइनल कार्ट अमाउंट में जो वैल्यूज़ आ रहे थे ना, अलग-अलग जगह से आ रहे थे और किसी एक डेवलपर ने ना हमें वैल्यू जो था वो गलती से स्ट्रिंग में भेज दिया था, ठीक है। नम-, भेजा तो नंबर ही था बट उसने स्ट्रिंग में भेज दिया था। अभी हमारा प्रोग्राम अच्छा खासा चल रहा था, लेकिन किसी ने एक वैल्यू जो है वो गलत पास कर दी। अब वो गलत पास किया तो उसके बाद देखिए उसका परिणाम क्या हुआ। परिणाम ये हुआ कि ऐसी कुछ लंबी चौड़ी एरर आ गई। अब अगर मान लीजिए एज ए एंड यूजर आप देख रहे हो, अ, अमेजन के वेबसाइट पे हो, कार्ट पे लॉगिन किया और गया फाइनल अमाउंट टू पे, पे करने और वहाँ पे ये वाली एरर आ गई, तो ऐसे एरर तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो इसीलिए हम एक प्रॉपर एरर रेज करेंगे यहाँ पे कि अगर कुछ गलती होता है हमारा तो सही से उसको एरर दिखाओ, ठीक है। यही है। अभी आप एज ए डेवलपर समझ सकते हो कि ट्रेस बैक के अंदर एरर आया है और ये किस टाइप का एरर है, टाइप एरर है। टाइप एरर में क्या बोल रहा है कि अनसपोर्टेड ऑपरेंट प्लस समेशन में आप इंटीजर और स्ट्रिंग को एक साथ ऐड नहीं कर सकते। अगर दोनों इंटीजर है तब ऐड हो जाएगा, मतलब कॉन्कैटिनेट हो जाएगा। दोनों सॉरी दोनों अगर स्ट्रिंग है तो कॉन्कैटिनेट हो जाएगा, दोनों इंटीजर है तो सम हो जाएगा, इस तरीके से। लेकिन यहाँ पे वैल्यू गलत था तो ये हमें बता रहा है। आपके लाइन नंबर सेवन में इशू है, यहाँ पे सम करने में इशू इसको आ रहा है। अब अगर ऐसी सिचुएशन हो जाती है तो हमारा क्या हुआ, कोड तो हो गया ब्रेक। अब मान लीजिए इसके आगे हमारा लिखा हुआ था, ठीक है, हमने लिखा हुआ था logger dot info job ran successfully, ऐसा कुछ लिख रखा था, ठीक है, या फिर डेटाबेस में कुछ एंट्री रख कर रखा था, एंट्री इन डेटाबेस And job ran successfully, ऐसा कुछ हम मैसेज प्रिंट करके रखे थे। अब क्या हुआ कि जब हमने इसको चलाया तो ये एरर जब आ गया तो एरर के बाद की जितनी भी लाइन है ना, ये फंक्शन, फंक्शन कॉल यहाँ पे हुआ था, फंक्शन कॉल के बाहर की जितनी भी लाइन है वो अब रन नहीं होगी। अगर मान लीजिए उसको चाहते थे आप कि रन हो, जैसे मान लीजिए आप डेटाबेस से कनेक्ट कर रहे हो, मान लो डेटाबेस उस दिन डाउन है और आप चाहते हो कि चलो डेटाबेस से अगर कनेक्ट नहीं भी होता है ना तब भी आगे का फ्लो चले, तो उस केस में तो आपका प्रोग्राम ब्रेक हो जाएगा। तो यहीं पे हम चाहते हैं कि कई बार हम एक्सेप्शन को रेज करें और कई बार नहीं रेज करें। जैसे यहाँ पे देखिए, अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे आएंगे और पूरा जो हमारा कोड है वैसे ही रहेगा, सिर्फ इसको क्या करेंगे कि जब भी हम कुछ रन कर रहे हैं ना तो उसको हम ट्राई कैच ब्लॉक के अंदर डाल देंगे। ट्राई कैच मैं बार बार बोलता हूँ, ट्राई एक्सेप्ट यहाँ पे कीवर्ड होता है, ठीक है। तो ट्राई के अंदर जो है आपका पूरा प्रोग्राम चला जाएगा। ट्राई के अंदर मतलब कि अगर सही से चल गया तो सही बात है, अगर नहीं चला, ठीक है, ट्राई के अंदर कुछ भी इस लाइन नंबर सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक कुछ भी इशू आता है तो सीधा फ्लो जो है हमारा कहाँ पे आ जाएगा, एक्सेप्ट में आ जाएगा, ठीक है, एक्सेप्ट। और ये कन्वेंशन बन रखा है एक्सेप्शन एज ई, आप हर जगह देखोगे कि डेवलपर जो है ना ऐसे ही लिखे रहेगा एक्सेप्ट एक्सेप्शन एज ई, लेकिन आप कुछ भी दे सकते हो, एक्सेप्शन का अलियासिंग किया हुआ है Manish कर दूं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हम कर देते हैं प्रिंट ई, ठीक है। ई में क्या है, हमारा मैसेज पड़ा हुआ है कि हमारे हमें क्या एरर आया है। अब मैं अगर इसको रन करता हूँ, ठीक है, अब यहाँ पे देखिए इसने क्या रिटर्न किया, लाइन नंबर 19 पे इसने रिटर्न किया none, final amount to be paid none इसने रिटर्न किया। उसके बाद entry in database done, job run successfully. इसका मतलब कि हम आगे के फ्लो को एग्जीक्यूट अब कर पा रहे हैं, राइट। यही हम चाहते थे कि चलो भाई ये वाला मान लो कैलकुलेट नहीं कर पा रहे हो, ठीक है, ये वाला फाइनल अमाउंट कैलकुलेट नहीं कर पा रहे हो, तब क्या करो, तब तुम, तब भी तुम हमारा आगे का जो काम है वो मत रोको, तुम अपने वाले में एरर दे के आगे बढ़ जाओ। तो ये आगे बढ़ गया, सब कुछ सही चल रहा था। लेकिन अब अगर सोचो आप एक डेवलपर की तरीके से कि अगर आप, या फिर एंड यूजर के तरीके से समझो कि आप पेमेंट करने गए और पेमेंट में नन नन दिखा रहा है, तो आप क्या करोगे आप, राइट। तो यहाँ पे जो है जानबूझ के भी आप एरर रेज करना चाहते हो, तो वहीं पे होता है रेज एक्सेप्शन, ठीक है। तो जैसे अब इसके अंदर हमने कुछ भी किया, उसके बाद हम क्या करेंगे कि चलो हमारा एक्सेप्शन में चला गया, ठीक है, चला गया तो हम बोलेंगे कि भाई अगर कुछ ऐसा इशू आता है तो रेज कर दो मेरा एक्सेप्शन, उसके बाद हमारा कोड का फ्लो जो है वो नहीं चलना चाहिए। तो ये देखिए, एक मिनट यार, एक बार फिर से क्लियर कर देता हूँ स्क्रीन। ओहो, ये देखिए इसने पूरा अगेन जो है हमारा ये आउटपुट जो है इसने, एक मिनट, यहाँ पे मैं लॉगर डॉट इन्फो यूज कर देता हूँ क्योंकि मुझे लाइन नंबर चाहिए कि कौन से वाले लाइन का ये मैसेज आया। वैसे ये वाले लाइन का आया था, बट ठीक है, मैं रेज भी कर रहा हूँ अभी इस बार। तो ये एक बार और क्लियर कर देते हैं स्क्रीन, कंट्रोल एल या फिर आप क्लियर लिख सकते हो। तो देखिए इस तरीके से ये पहले आया हमें ये वाला प्रिंट स्टेटमेंट आया लाइन नंबर 14 का कि आपका अनसपोर्टेड ऑपरेंड टाइप है इंटीजर एंड स्ट्रिंग, ये आपको मैसेज में मिला। और अगर आपने पूरा रेज कर दिया तो रेज करने के बाद आपका जो है वो पूरा ट्रेस बैक आ गया और आगे की लाइन प्रिंट नहीं हुई, जो कि आप चाहोगे कि अगर आपने कभी भी प्रोग्राम लिखा है, आप जो कैलकुलेट कर रहे थे फाइनल अमाउंट, अगर वो सही से कैलकुलेट नहीं होता है तो आप इशू दिखा दोगे। लेकिन ये जो अभी इशू आ रहा है ना, वो इशू कैसा आ रहा है कि कैन not add operand ये सब आ रहा है, राइट। लेकिन हम तो चाहेंगे कि कुछ ढंग का मैसेज आए। जो एंड यूजर है, आपको अगर कोई वेबसाइट पर लॉगिन करते हो तो आपको थोड़ी ना ऐसे बड़ा सा मैसेज दिखाता है, वो तो दिखाता है can not log in, log in denied, ऐसे करके आता है, राइट। तो वो कैसे आएगा, उसके लिए हमें कुछ नहीं करना है, हमें बस यहाँ पे मैसेज में लिखना है जो मैसेज हम प्रिंट करवाना चाहते हैं। तो अगर ऐसा आता है तो हम इसको बोलेंगे कि can not process the amount, क्योंकि हमें पता है कि हमारा इसमें क्या है, तो हम जो है कस्टम मैसेज यहाँ पे भेज रहे हैं कि can not process the amount cart amount, ठीक है। ऐसे करके मैसेज देंगे तो एक यूजर भी जो होगा उसको भी लगेगा कि हाँ भाई कुछ तो ढंग का चीज़ें दिया है। और अगर मैं रेज नहीं करूँगा तो इसके बाद जो है आगे के फ्लो चल जाएगी। देखिए can not process the cart amount आया, अमाउंट का स्पेलिंग गलत है, अमाउंट। उसके बाद फिर कहीं और पे प्रिंट है क्या, ये वाला, ये वाला, हाँ सॉरी लॉगर था, और इसके बाद ये वाला चल गया हमारा, मतलब कि पूरा हमारा चल गया है। अब ये दिक्कत है, दिक्कत को हम बाद में रिजॉल्व करेंगे, बट हमारा जॉब जो है, ये अब जो एप्लीकेशन है वो चल रहा है। जॉब हम बार बार बोलते हैं क्योंकि स्पार्क के जॉब लिखते रहते हैं और एप्लीकेशन जब हम सर्विस लिखते हैं, ठीक है। तो कई बार हमारे टर्म जो होते हैं ना वो मतलब मैटर करता है, बट आप कई बार इग्नोर कर देते होगे। तो ये हो गया कि हम ट्राई कैच के अंदर रियल टाइम में ऐसे चीज़ों को हैंडल करते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक और चीज़ है कि जब हमें एरर आ रहा था ना, जब हम रेज ई कर रहे थे तो यहाँ पे एक टाइप दे रहा था। आप अगर ध्यान से देखे होंगे तो यहाँ पे हमें एक टाइप दे रहा था, टाइप एरर। और अभी तक आपने हम आपको हमने कई चीज़ें बता दी, type error, name error, value error, इस टाइप की चीज़ें हमने आपको बता रखी है। जैसे मान लीजिए कि यहीं पे अगर कोई ऐसा वेरिएबल हम यूज कर लें, ठीक है, यहाँ पे अमाउंट्स कर दे, बस इतना जो है अलग हो गया, स्पेलिंग मिस्टेक हो गया। तो अब देखिए कौन सा एरर आएगा। अब ये आ रहा है नेम एरर, ठीक है, अभी आया नेम एरर कि amounts is not defined, did you mean amount, वो तो खैर सजेशन में आ रहा है, बट आपको पता है कि ये वाला चीज़ एरर आता है, name error, value error, type error, बहुत सारी तरह की एरर आती है। तो जब हम एक्सेप्शन को भी हैंडल कर रहे होते हैं ना, तो वहाँ पे हमारे पास कई ऑप्शंस होते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं कि देखो भाई एक्सेप्ट एक्सेप्शन जो है ना वो तो आ अगर कुछ भी एरर आए तो एक्सेप्शन में चले जाओ, लेकिन हम चाहते हैं कि नहीं कुछ स्पेसिफिक एरर आए ना तो कुछ स्पेसिफिक आंसर भी दे हम। जैसे हम देखिए बोलें कि एक्सेप्ट वैल्यू एरर, ठीक है, अगर वैल्यू एरर आ रहा है जो कि अभी हमें आ रहा था, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, वैल्यू एरर, और हम यहाँ पे लिखेंगे लॉगर डॉट इन्फो, रेज नहीं करेंगे हम, बस इसमें ये करेंगे कि आप का जो वैल्यू है वो सही नहीं है। तो इसमें हम क्या लिख देंगे कि please provide the amount in integer, ठीक है। कई बार आपने देखा होगा ईमेल वगैरह जब आप प्रोवाइड करते हो तो at the rate email dot com, Gmail dot com, जो भी आप छोड़ देते हो एट द रेट सिंबल वगैरह, तो वो ऐसे ही सजेशन देता है आपको कि पहले आप एट द रेट सिंबल दो। वैसे ही हम बोल रहे हैं कि please provide the amount in integer. अब हम इसको रन करते हैं, एक बार हम इसको क्लियर कर लेते हैं और इसको रन करते हैं। Can not process the amount, exception में क्यों जा रहा है, क्योंकि क्योंकि नहीं, अच्छा ये टाइप एरर है ना, सॉरी मैंने वैल्यू एरर रेज कर दिया है, यहाँ पे हम टाइप एरर करते हैं, गलती हो गया, ठीक है। और इसको हम क्लियर कर देते हैं, यहाँ पे रन करते हैं। अब देखिए अब यहाँ पे क्या आया, सबसे पहले हमारा, अब देखिएगा थोड़ा सा फ्लो समझिएगा, क्योंकि बड़े कोड में देखोगे तभी समझ में आएगा कि रियल टाइम में कैसे यूज करते हैं, नहीं वरना मैं सम वाला पे भी करवा देता, बट थोड़ा सा दिमाग पे जोर पड़नी चाहिए, ठीक है। तो आ, हाँ, यहाँ पे हमारा कोड आया, कोड में ये सारी चीज़ें सही चल रही थी, पहली वैल्यू के लिए, फिर दूसरी वैल्यू के लिए, तीसरी वैल्यू के लिए। जैसे ही ये 500 हिट हुआ, इसको सम करने में दिक्कत हुआ, सम करने में दिक्कत हुआ तो ये तो यहाँ जा नहीं सकता, एक्सेप्शन में गया। अब एक्सेप्शन में पहले चेक करेगा कि किस टाइप का एरर है आपका। अगर आपको टाइप एरर मिलेगा तो टाइप एरर पे ही आपका फ्लो जो है रोक दिया जाएगा, उसके आगे वाली एक्सेप्ट ब्लॉक को नहीं चलाई जाएगी, ये ध्यान देना है आपको, ठीक है। ये जो लाइन पीस ऑफ कोड है ना, लाइन नंबर 15 से लेकर 17 तक, ये सबसे लास्ट में लिखा जाता है। इसके पीछे का रीज़न है कि कुछ भी आए, अगर मान लो हमने सारी चीज़ें हैंडल कर रखी थी और कुछ उसके अलावा आ गया तो वो एक्सेप्शन में जाए, वरना वो अगर कोई स्पेसिफिक टाइप का एरर है तो उसी एरर में रुक जाए। तो जैसे देखिए ये वाला ही लाइन प्रिंट होगा, ये वाला लाइन अब प्रिंट नहीं होगा क्योंकि वो एक्सेप्शन में कभी जाएगा ही नहीं, पहला एक्सेप्ट में ही ये रुक जाएगा। तो यहाँ पे देखिए please provide the amount in integer, और उसके बाद क्योंकि हमने रेज नहीं किया हुआ था तो इसलिए ये दोनों लाइन भी हमारा चला है, ठीक है। इतना तक चीज़ें क्लियर है। तो यही होता है हमारा ट्राई कैच ब्लॉक या ट्राई एक्सेप्ट ब्लॉक। बार बार मैं कैच बोल देता हूँ, आदत हो गया है। अब यहीं पे अगर आप मान लो कि चाहते हो कि नहीं भाई फ्लो यहीं पे रुक जाना चाहिए, तो हम यहाँ पे रेज और मान लीजिए कि आप कस्टम मैसेज भेजना चाहते हो, ठीक है। अब एक्सेप्शन ही आप रेज कर रहे हो, टाइप एरर के अंदर भी एक्सेप्शन ही रेज कर रहे हो, तो आप लिखोगे रेज एक्सेप्शन और एक्सेप्शन के अंदर आप कुछ मैसेज डाल सकते हो। ये भी चीज़ हम करते हैं कई बार। तो value provided तो ये एक्सेप्शन रेज होगा और ये यहाँ पे जाएगा, ये वाला तो आएगा ही आएगा, ठीक है। रेज रेज कहाँ गया, एक मिनट, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे हमारी एक गलती थी जो हम बार बार कर रहे थे और मैं कैच नहीं कर पा रहा था, मतलब कैच से अभी वर्ड भी याद आ गया। तो क्या हो रहा है कि हम देखिए ट्राई में क्या किए कि यहाँ पे एक एक्सेप्शन रेज करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। तो हम अगर एक्सेप्शन को रेज कर रहे हैं तो उसको कोई कैच करने वाला होना चाहिए, इसलिए ट्राई कैच होता है। देखिए तो यहाँ से एक और चीज़ मैं बता ही देता हूँ, भूल गया था। ट्राई पहले चलेगा, ट्राई के अंदर अगर नहीं चला तो एक्सेप्ट ब्लॉक में जाएगा, और एक्सेप्ट जो एक्सेप्शन रेज करेगा उसको भी कोई कैच करने वाला होना चाहिए। तो यहाँ से जो एक्सेप्शन रेज हुआ था इसको कोई कैच करने वाला नहीं था, तो इसको कैच करने वाला नहीं था इसलिए एरर दे रहा था। अगर मैं ये वाला लाइन अभी थोड़ी देर के लिए हटा दूँ, ठीक है, अब मैं इसको रन करूँ तो ये देखिए यहाँ पे हमें एरर दे रहा, और ये एरर कितनी बार दे रहा वो भी ध्यान से देखिएगा। मैं इसको ना ये कर लेता हूँ, क्लियर कर देता हूँ और वापस पूरे स्क्रीन पे आपको दिखाता हूँ। देखिए रियल टाइम में करोगे तो आपको ऐसे ही एरर आएंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले इसने एक ट्रेस बैक दिया, फिर इसने दूसरा ट्रेस बैक भी दिया, और यहाँ पे एक लाइन देखिए, ये वाला लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, during handling the above exception another exception occurred, ठीक है। ये वाला लाइन आपको बहुत बार दिखेगा। अगर आपने एक्सेप्शन रेज किया और उसको कैच ही नहीं कर रहे हो तो ये वाली इशू आएगी। हमने क्या किया, हमने बोला कि यहाँ पे रेज तो कर दो एक्सेप्शन, राइट, ये रेज कर दिया, इसके टाइप एरर के अंदर ही आया, इसने रेज भी कर दिया, लेकिन रेज करने के बाद कोई कैच करने वाला इसका था ही नहीं। तो बोल रहा है कि एक तो आपने एक्सेप्शन रेज किया, उसके ऊपर एक और एक्सेप्शन आ गई कि आपको कोई कैच करने वाला ही नहीं था, तो इसीलिए during handling one exception another exception occurred, ये वाली चीज़ जो है आप रियल टाइम में बहुत बार देखने वाले हो, ठीक है। तो ये पहली वाली की वजह से आई थी और ये दूसरे वाले की वजह से आई कि पहला आपका हैंडल नहीं कर पाया। तो इसको अगर हैंडल करवाना है तो आपको क्या करना होगा कि जहाँ से आपने रेज किया, देखो यहाँ से ही कॉल गया था इसके पास, राइट, ये कॉल गया था उसके पास और इसमें टाइप एरर आया, इसने रेज कर दिया, बट रेज किया तो कोई कैच करने वाला तो होना चाहिए, तो कैच करने वाला कोई था ही नहीं। तो यहाँ पे जो है हम वापस इसको कैच करने वाला लगा देते हैं कि अब इसके अंदर भी ट्राई कैच, आप देखोगे ना एक ट्राई के अंदर दूसरा ट्राई, ट्राई के अंदर ट्राई होता है, रियल टाइम में ऐसा ही होता है। तो यहाँ पे इसने अब जो है ये वाला एक्सेप्शन लाइन नंबर 15 का एक्सेप्शन जो रेज हुआ था वो कैच करने के लिए कौन बैठा था, ये बैठा था, और ये यहाँ पे ये वाला मैसेज प्रिंट करेगा, value not provided, value provided is not integer, और इसको मैं लिख भी देता हूँ कमिंग फ्रॉम टाइप एरर, देखिए अब जो है हमारा मैसेज ध्यान से पढ़िए, क्या क्या मैसेज प्रिंट हुआ है। सबसे पहले प्लीज़ प्रोवाइड ये वाला रे इन्फो प्रिंट हुआ। उसके बाद फिर क्या है, वैल्यू प्रोवाइडेड नॉट इंटीजर, ये कहाँ से है, लाइन 25 से आ रहा है। लाइन 25 कौन सा है, ये वाला है, ठीक है। तो यहाँ से एक्सेप्शन को कैच किया गया और उसके बाद फिर आगे की चीज़ें रन हो गई। अब ये तो इसका एक्सेप्शन रेज कैच हुआ था ना, इसके बाद की फ्लो जो है आपका ऐसे एज इट इज चलेगा। तो कई बार होगा कि आप जो एक्सेप्शन रेज करो उसके बाद भी एक्सेप्शन रेज करना पड़ेगा, तो रियल टाइम ना थोड़ी कॉम्प्लेक्स होती है, इसीलिए मैं जो है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स करके ही रखना चाह रहा था इसको कि आप रेज एक्सेप्शन कर रहे हो उसके बाद भी आपकी अगर कोई और एक्सेप्शन है, उसके बाद भी कोई और एक्सेप्शन है, तो रियल टाइम में तो बहुत सारी एक्सेप्शन के ऊपर एक्सेप्शन रेज हो रही होती है, क्योंकि फ्लो जो है ना वो इंटरनली कॉल बहुत बार हो रहा होता है। तो ये, ये फंक्शन किसी और को कॉल कर रहा है, दूसरा फंक्शन किसी और को कॉल कर रहा है, तो इसका ट्राई उधर से दिक्कत करेगा, उसका कैच वहाँ से दिक्कत करेगा। तो ये जो है ना पूरी अंडरस्टैंडिंग अगर अच्छे से नहीं होगी, जो कि अभी हमने थोड़ी सी मिस करी थी और मेरा भी दिमाग ख़राब हो रहा था कि ये जा क्यों नहीं रहा है, राइट। तो ये वाली चीज़ जो है आपको समझनी चाहिए। इसी तरीके से जो हमने आपको बताया था कि एक्सेप्शन को सबसे लास्ट में लिखना है। अगर मान लीजिए कि टाइप एरर के जगह यहाँ पे हमने एस डाल दिया था, राइट, तो उसके बाद देखते हैं एरर क्या आया। एरर किस में गया, वो एक्सेप्शन में गया होगा ना इस बार, वो टाइप एरर तो था नहीं। Cannot process the cart amount आया होगा, cannot process the cart amount. अब हमने यहाँ पे रेज किया इसको, तो रेज किया तो अगेन ये कैच कर लिया। अब यहाँ पे हमें रेज फिर से करना पड़ेगा वरना हमारा फ्लो चलते चला जाएगा, ठीक है। और हम यहाँ पे इसको रन करेंगे। अब यहाँ पे देखिए इसने नेम एरर दिया, तो अब हम यहाँ पे जो है वो एक और बना सकते हैं कि चलो तुम्हें अगर एक टाइप एरर आए तो टाइप एरर में करो, नेम एरर आए तो नेम एरर में करो, मतलब एक के बाद एक जो है हमारा फ्लो जाएगा। लेकिन हम जो है यहाँ पे लगा देते हैं एक और कि एक्सेप्ट नेम एरर, अगर नेम एरर आ रहा है तो यहीं पे हमें प्रिंट कर दो, और अगर रेज करना है तो फिर से रेज करना पड़ सकता है, ठीक है। यहाँ पे रे आ, ये कर दो इन्फो, और इन्फो में बता दो कि वेरिएबल इज नॉट फाउंड, ठीक है, वेरिएबल नहीं मिला। अगर आप यहाँ पे फिर से रेज करना चाहते हो इसको तो raise exception, exception please check the variable नेम, ऐसे आप वेरिएबल नेम को चेक करो। तो ये फिर क्या करेगा, यहाँ से रेज एक्सेप्शन करेगा, फिर इसके अंदर घुसेगा, फिर ये प्रिंट करेगा और तब एरर देगा हमें और आगे की फ्लो को रोक देगा। अगर आगे की फ्लो को नहीं रोकना इसके बाद तो फिर आप ऐसे इसको हटा दो और पूरा फ्लो चल जाएगा। अब आपको समझ में आ रहा है कि नेम एरर दिए तो यहाँ पे बोल रहा है कि वेरिएबल नॉट फाउंड, और उसके बाद फिर जो एक्सेप्शन एक और रेज हुआ। तो सारी चीज़ें जो है ना, अब मैं एक बार में आपको दिखा देता हूँ, पूरे एक पेज में इसको क्लोज कर देते हैं। और हमने आज कुछ इस तरीके से सीखा कि आपको एरर तो बहुत तरह के आएंगे, अगर आपको कुछ स्पेसिफिक एरर पहले से पता है, जैसे name error, file found file not found error, except type error, value error, इस टाइप की चीज़ें जो आ रही है वो आप पहले हैंडल कर लीजिए। और अगर आपको कुछ अननोन एरर आते हैं तो एक्सेप्शन में हैंडल कर लीजिए। जब ये ब्लॉक जा रहा होगा और अगर कुछ रेज कर रहे होंगे तो उस रेज को भी कैच करने के लिए कोई और एक एक्सेप्ट ब्लॉक होना चाहिए, ठीक है। और लास्ट में जो हमने दिखाया था कि ये फ्लो कब जाएगा और कब नहीं जाएगा, तो इस तरीके से रियल टाइम में आपको ट्राई कैच ब्लॉक जो है वो देखने को मिलेगा। हो सकता है कि ये थोड़ा सा टफ लगा होगा, लेकिन अगर आपको बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा तो कुछ आप दूसरे वीडियोज देख लेना जहाँ पे कि सम करके छोटे मोटे एग्जाम्पल के साथ दिखाया जाता है। यह है रियल टाइम एग्जाम्पल जहाँ पे डेवलपमेंट ऐसे ही चलती है, और छोटे मोटे एग्जाम्पल देखना है तो कोई और एक आध वीडियो आप देख सकते हो जहाँ से कि आपको बेसिक आइडिया लगेगा और फिर एडवांस जो है इधर आप ऐसा यूज कर सकते हो। तो ये था आज की पूरी एक्सेप्शन हैंडलिंग की वीडियो। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन पे और देखते हैं कि हमारा सारा क्वेश्चन हो गया कि नहीं। कैमरा भी गर्म होकर बंद हो चुका है। तो ये देखिए, सबसे पहला कि व्हाट इज़ एक्सेप्शन हैंडलिंग हम समझ गए, क्यों ज़रूरत है वो भी समझ गए, कब रेज करना चाहिए कब नहीं करना चाहिए वो भी समझ गए। हमने बताया था कि डेटाबेस में अगर कुछ कनेक्शन करना है, अगर रोकना है तो रोक सकते हैं, नहीं रोकना है तो रेज करना पड़ेगा, right. Some real time use cases में आपने देख लिया कि आ, देखा नहीं, मतलब मैं बता देता हूँ, एक H T T P exception raise करते हैं जो कि फोर ओ फोर वाला बताया था आपको। उसके अलावा हम एक्सेप्शन में और रेज करते हैं, जैसे कि मान लो कुछ हमारा डेटाबेस से डेटा नल आ गया, नन, तो हम चेक करते हैं कि इफ़ डेटा मतलब data frame is equal to equal to none, तो हम क्या करते हैं रेज एक्सेप्शन एंड फिर वहाँ पे लिख देते हैं कि डेटा नॉट फाउंड। अगर सिर्फ मैसेज लिखना होता है तो logger dot info data not found code is like ऐसे लिख देते हैं कि कोड आगे बढ़ गया, ऐसा करके हम कुछ लिख देते हैं ताकि हमें सामने वाले को भी बताना रहे अगर कोई लॉग्स पढ़ रहा हो तो। उसके बाद ये वाला जो प्रोग्राम है पांचवा क्वेश्चन, वो आपको करना है कि प्रोग्राम लिखना है, फाइल को ओपन करना है, और ये सारी क्वेश्चन जो है स्टार्टिंग में डिस्कस कर ली थी। एक्सेप्शन रेज करना है जब अगर खाली हो, और अगर खाली नहीं हो तो सारे नेम को प्रिंट कराना है। अब थोड़ा सा मैं डेटा आपको बता ही देता हूँ।
कि आपका डेटा जो है वो कैसा दिखेगा। तो कुछ इस तरीके से आपका पूरा जो है वो डेटा होने वाला है। आप किसी भी डेटा डॉट टी एक्स टी में सेव कर लीजिए, उस फाइल को ओपन कीजिए। पहला जो आ, ये है वैल्यू है, पहला कॉलम क्या बोल सकते हो उसको, पहला रिकॉर्ड, उसको इग्नोर करना है, बाकी जो है आगे के सारे आपको रीड करने हैं। जैसे मैं यहाँ पे थोड़ा सा और एक बना देता हूँ, ठीक है, इस तरीके से कि Manish और Rohan का जो है वो डबल एंट्री है। तो इसमें जो हो सकता है ये बंदा अलग हो, आईडी इसका हम चेंज कर देते हैं, इसका आईडी हम फाइव कर देते हैं, इसका आईडी हम फोर कर देते हैं। इस तरीके से हो सकता है बंदा अलग हो, बट नाम क्योंकि सेम है Manish और Rohan, तो हमारे फाइनल आउटपुट में ये तीन नाम ही Manish, Rohan और Simaran दिखने चाहिए। वो लिस्ट में आप रिटर्न कर सकते हो या फिर सेट में रिटर्न कर सकते हो। लिस्ट, सेट, टपल जो भी रिटर्न करना है उसमें बस ये नाम रिटर्न करना है आपको, फाइल को ओपन करके पढ़ के लूप चला के सब कुछ करना है और फिर ये रिटर्न करना है। और अगर कोई नाम मान लीजिए कि यहाँ पे अगर हम स्ट्रिंग नहीं देते हैं, राइट, अगर स्ट्रिंग नहीं देते हैं तो उस समय आपको एक्सेप्शन हैंडलिंग भी करनी है। एक तो एम्प्टी पे एक्सेप्शन हैंडलिंग करनी है, एक मान लो कि कुछ गलत वैल्यू दे देता है तो उस केस में भी एक्सेप्शन हैंडलिंग आपको करनी है। कौन सी एरर आ रही है उसी का एरर का आपको पता करके एक्सेप्शन हैंडलिंग करनी है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, जहां पे कि हम कॉन्फिग से वैल्यू को उठाना सीखने वाले हैं।